इस सेगमेंट में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Isothermal Process. Isothermal Process यानी समतापी प्रक्रम, यानी the process in which temperature of the system remains constant is called isothermal process. यानी वह प्रक्रम जिसमें निकाय का तापमान नियत रहता है उसे समतापीय प्रक्रम कहते हैं। अब इसका एग्जाम्पल तो मैंने आप लोगों को आइसोबारिक यानी समदाबी प्रक्रम में बताया था, जैसे बॉइलिंग ऑफ वाटर यानी पानी का उबलना और फ्रीजिंग ऑफ वाटर यानी पानी का जमना। ये जो प्रोसेस है ये, ये, अ, एडिया, अ, सॉरी, अ, ये आइसोबारिक के साथ साथ आइसोथर्मल भी है। यानी अभी जो मैं दोनों एग्जाम्पल लिया ये समतापी प्रक्रम भी है और समदाबीय प्रक्रम भी है। तो एग्जाम्पल इसका यहाँ पे भी वही काम आएगा, जैसे boiling, boiling of water and freezing, ठीक है, फ्रीजिंग यानी ब-, पानी का जमना, ये इसमें आ जाएगा। तो अब इसके हम लोग कंडीशंस डिस्कस करते हैं। कंडीशंस मतलब इसके माइन्यूट डिटेल्स, यानी देखिए अगर कोई प्रोसेस जो है वो आइसोथर्मल है यानी समतापी है, तो समतापी मतलब उस पूरे प्रक्रिया के दौरान टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है, यानी टेम्परेचर में परिवर्तन नहीं होगा। यानी सिस्टम का अगर पहले टेम्परेचर T1 है और बाद में मान लीजिए टेम्परेचर T2 हो जाता है तो ये दोनों बराबर होंगे, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, यानी T2 minus T1 equal to क्या हो जाएगा, जीरो, यानी डेल्टा T क्या होगा, जीरो। तो ध्यान रहे Isothermal Process की क्या कंडीशन निकल के आई, पहला T is equal to constant and delta T equal to zero. कभी आप लोग delta T is equal to constant मत लिख दीजिएगा, वो गलत हो जाएगा। डेल्टा टी यानी चेंज इन टेम्परेचर, टेम्परेचर में होने वाला चेंज यानी तापमान में होने वाला परिवर्तन जीरो हो और या फिर तापमान कांस्टेंट हो। अब अगर टेम्परेचर कांस्टेंट होगा तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो dt is equal to, इधर कोई भी कांस्टेंट क्वांटिटी का डिफरेंशिएशन जीरो होता है, यानी dt is equal to zero. तो ये है Isothermal Process का की पॉइंट। अब यहां पे और चीज ध्यान दीजिए, if, if T is constant, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो ऑटोमेटिक वो जो, आ, मतलब अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है Isothermal Process में तो टेम्परेचर अगर प्रक्रिया के दौरान, पूरे प्रक्रम के दौरान नहीं बदल रहा है तो इंटरनल एनर्जी भी नहीं बदलेगा, यानी चेंज इन इंटरनल एनर्जी भी क्या होगा, जीरो होगा। तो Isothermal Process की क्या शर्त हुई, टेम्परेचर इक्वल टू कांस्टेंट या यू कह लीजिए delta T equal to zero और साथ ही साथ में डी यू यानी delta U equal to zero, क्योंकि पूरे प्रक्रिया के दौरान टेम्परेचर कांस्टेंट है, अब टेम्परेचर ही नहीं बदल रहा है तो उसका इंटरनल एनर्जी भी नहीं बदलेगा, यानी इंटरनल एनर्जी में होने वाला चेंज क्या होगा, जीरो होगा।
समझ में आया? ये है Isothermal Process का की पॉइंट। अब यहाँ पे first law of thermodynamics apply करने से पहले जल्दी से इसका पीवी डायग्राम देख लेते हैं। देखिए T इक्वल टू कांस्टेंट है तो आप लोग गैस इक्वेशन लगाइए तो पीवी इक्वल टू क्या होता है, आर टी। यहाँ पे आर गैस कांस्टेंट है, टी टेम्परेचर। अब Isothermal Process के लिए आर, आर तो कांस्टेंट होता ही है, टी भी कांस्टेंट हो गया तो पीवी इक्वल टू क्या हो गया, कांस्टेंट। अब यहाँ पे समथिंग ये इस तरह का रिलेशन बन गया, x into Y equal to constant. तो ऐसे रिलेशन क्या होते हैं, x is inversely proportional to one by Y. तो ऐसा ग्राफ आप लोग सभी लोग जानते हैं, P is inversely proportional to one by V हो जाएगा इफ टी इज कांस्टेंट। तो ऐसा ग्राफ इस प्रकार से बनता है। जैसे जैसे इधर वॉल्यूम में आप इंक्रीमेंट करेंगे वॉल्यूम बढ़ेगा, वैसे वैसे प्रेशर क्या करेगा, डिक्लाइन करेगा, और उस दौरान टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट हो गया। तो ये इसका बन गया पीवी डायग्राम। क्लियर हुआ? अब यहाँ पे हम लोग first law of thermodynamics apply करते हैं तो आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics क्या होता है, dQ equal to dW plus dU। अब बताया कि Isothermal Process के लिए चेंज इन इंटरनल एनर्जी यानी आंतरिक ऊर्जा में होने वाला परिवर्तन जीरो होगा। तो यहाँ पे dQ इक्वल टू क्या आ गया, dW। अब ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रिजल्ट है। आप लोग को इससे पहले के एक टॉपिक में मैंने पढ़ाया था साइक्लिक प्रोसेस, याद है? साइक्लिक प्रोसेस में भी यही आया था, dQ इक्वल टू क्या आया था, dW। यानी कोई भी प्रोसेस अगर साइक्लिक हो तो उसमें आप सिस्टम को जो भी आप हीट देंगे वो पूरा का पूरा वर्क में कन्वर्ट हो जाएगा। और यही चीज आपको यहां भी देखने को मिल रहा है कि Isothermal Process में भी dQ इक्वल टू dW आ रहा है, यानी Isothermal Process में पूरा जो सिस्टम को हीट दिया गया है उसको वर्क में बदला जा सकता है। तो ये एक तरह से ये तो बहुत अच्छी बात हो गई। अगर आप कोई ऐसा डिवाइस बनाना चाहते हैं जो डिवाइस हीट को वर्क में बदले बदले तो आप कोई ऐसा प्रोसेस लेना चाहेंगे जिस प्रोसेस में आपके द्वारा दिए गए हीट का नुकसान ना हो, पूरा का पूरा हीट किसमें बदल जाए, वर्क में। तो आपके लिए फायदेमंद है कि आप Isothermal Process कंसीडर कीजिए। इनफैक्ट जब कार्नोट अपना कार्नोट अपना कार्नोट इंजन बना रहे थे तो कार्नोट इंजन आप लोग जानते हैं, कार्नोट इंजन में उन्होंने ये जो इस प्रकार का एक साइक्लिक प्रोसेस लिया था और दो आइसोथर्मल और दो एडियाबैटिक प्रोसेस लिया था, तो उन्होंने इसीलिए लिया ही था क्योंकि वो Isothermal Process क्या करता है, पूरे हीट को वर्क में बदलता है, यानी ये ज्यादा बेटर रहेगा क्योंकि इंटरनल एनर्जी में चेंज जीरो है तो ये इफिशियंट रहेगा मैक्सिमम। और दूसरा उन्होंने साइक्लिक प्रोसेस कंसीडर किया था क्योंकि साइक्लिक प्रोसेस होगा तभी पूरा का पूरा हीट वर्क में एक्चुअली में कन्वर्ट हो पाएगा। ये इसके पीछे का एक लॉजिक है। तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछ दे ऐसा कौन कौन सा प्रोसेस है जिसमें dQ इक्वल टू dW होता है, तो आपका आंसर क्या होगा, एक तो Isothermal Process और दूसरा साइक्लिक प्रोसेस में भी ये ये चीज होता है। ठीक है।
तो यहाँ पे यही लिखा गया, hence in an isothermal process total heat given to the system is used up doing external work, यानी पूरा का पूरा जो उष्मा है वो एक्सटर्नल वर्क करने में खर्च हो जाता है। ठीक, ये सारे कंडीशंस याद रखिएगा। जैसे कि जो है समदाबी यानी आइसोबारिक का क्या होता है, delta P equal to zero होता है। आइसोकोरिक यानी delta V equal to zero और delta V equal to zero होगा तो delta W equal to zero होगा। इसी प्रकार आप लोगों को वेरियस प्रोसेस का, जैसे साइक्लिक प्रोसेस में क्या था, delta U equal to zero था, क्लियर हुआ। और फ्री एक्सपेंशन में क्या था, free expansion delta Q equal to zero plus इसके साथ साथ delta W equal to zero, ये दोनों कंडीशन लागू होना चाहिए। ये दोनों कंडीशन लागू होगा तो वो हो जाएगा फ्री एक्सपेंशन। केवल delta Q equal to zero है तो ये एडियाबैटिक, अभी मैं इसके बाद पढ़ाऊंगा एडियाबैटिक यानी रुद्धोष्म प्रक्रम। केवल delta W equal to zero है तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आइसोकोरिक यानी समायतनिक प्रक्रम। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको माइन्यूट डिटेल्स पूरी याद रखनी होंगी पूरे कॉम्बिनेशन के साथ। ठीक है, आई होप ये आपको एक छोटा सा ये सेगमेंट अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। और ये सारे प्रोसेस आप मैं फिर से रिकॉल करूंगा जब कार्नोट इंजन पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।